दोस्तों, यदि आप GST में रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर हैं और GSTR one return monthly basis पर फाइल करते हैं तो आपको पता होगा कि जिस भी मंथ की आप GSTR one return file करने जाते हैं उसके नेक्स्ट ऑफ मंथ की 11 तारीख आपकी ड्यू डेट रहती थी, यानी 11 तारीख तक आपको फाइल करनी होती थी। लेकिन बात करें अप्रैल 2021 पीरियड की, तो अप्रैल 2021 पीरियड की GSTR one return को फाइल करने की ड्यू डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। कितने दिन एक्सटेंड की गई है और अब क्या डेट रहेगी, तो इस संबंध में GST पोर्टल पर एक सूचना प्रसारित की जा रही है, उसके माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि अप्रैल 2021 पीरियड की GSTR one return को फाइल करने की ड्यू डेट क्या रहेगी। इसके साथ ही साथ GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर जिन्होंने कि QRMP scheme को ऑप्ट किया है और QRMP scheme को ऑप्ट करने की वजह से उनके जो बी टू बी इनवॉइसेस होते हैं और बी टू बी क्रेडिट और डेबिट नोट जो वो अपलोड करते हैं IFF में, तो उसकी IFF को ड्यू, IF को फाइल करने की जो ड्यू डेट रहती थी वो नेक्स्ट ऑफ मंथ की 13 तारीख रहती थी। तो अप्रैल 2021 की जो IFF है उसको फाइल करने की जो due date next of month की 13 तारीख रहती थी उसको भी एक्सटेंड कर दिया गया है। कितने दिन एक्सटेंड किया गया है और अब क्या डेट रहेगी उसको फाइल करने की, तो इस संबंध में भी GST पोर्टल पर जो सूचना प्रसारित की जा रही है उसके माध्यम से आपको बताएंगे। अब बात करते हैं GSTR 2B की। तो आपको पता है GSTR 2B जो gengerate होता है वो GSTR 1 और IFF के बेसिस पर gengerate होता है। जब GSTR 1 और GS और IFF इन दोनों की ड्यू डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है तो स्वाभाविक है कि GSTR 2B जो कि हर मंथ की 14 तारीख को gengerate होता था वो भी 14 तारीख को gengerate नहीं हो पाएगा, वो भी किसी और डेट को gengerate होगा। तो किस डेट को gengerate होगा GSTR 2B April period का, तो वो भी आज की वीडियो में आपको बताएंगे GST पोर्टल पर जो सूचना प्रसारित हो रही है उसके माध्यम से। सबसे पहले बात करते हैं GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर जो कि GSTR 1 return monthly basis पर फाइल करते हैं उनकी ड्यू डेट अप्रैल 2021 के लिए क्या कर दी गई है वो जानते हैं। तो यहां पर जो सूचना प्रसारित हो रही है उसके माध्यम से जानते हैं कि अब आपकी ड्यू डेट क्या रहेगी अप्रैल 2021 के लिए। यहां पर जो सूचना प्रसारित हो रही है उसमें बताया गया है, as the last date of filing GSTR 1 for April 2021 has been extended up to 26 May. तो GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर जो कि अपनी GSTR 1 return monthly basis पर फाइल करते हैं, तो अप्रैल 2021 के लिए ये जो ड्यू डेट है वो 26 मई कर दी गई है। यानी नॉर्मल देखते तो ये आपकी 11 मई रहनी चाहिए थी, अब 26 मई कर दी गई है, इसका मतलब 15 दिन इसको एक्सटेंड कर दिया गया है।
तो GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर जो कि अपनी GSTR one return monthly basis पर फ़ाइल करते हैं, वो अप्रैल मंथ अप्रैल पीरियड की जो अपनी GSTR one return file करेंगे, वो 26 मई तक फ़ाइल कर सकते हैं। उनकी ड्यू डेट एक्सटेंड कर दी गई है 11 मई की जगह 26 मई कर दी गई है। अब बात करते हैं GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर जिन्होंने कि क्यूआरएमपी स्कीम को ऑप्ट किया है और IFF वो किस डेट तक फर्निश कर पाएँगे, कितने दिन उसको एक्सटेंड किया गया है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, लिखा हुआ है and IFF up to twenty eighth May, यानी GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड टैक्स पेयर जिन्होंने कि क्यूआरएमपी स्कीम को ऑप्ट किया था और वो अप्रैल 2021 की जो IFF furnish करेंगे वो अब 13 मई की जगह 28 मई तक फ़ाइल कर सकते हैं अपनी IFF, यानी 15 दिन इसकी भी जो ड्यू डेट है उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जो भी क्यूआरएमपी स्कीम को जिन्होंने ऑप्ट किया है वो अप्रैल मंथ का जो अपना IFF file करेंगे वो 28 मई तक फाइल कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं GSTR 2B की। स्वाभाविक है कि जो GSTR 2B generate होता है वो GSTR 1 और IFF के बेसिस पर ही जनरेट होता है। जब GSTR 1 की जो ड्यू डेट है उनको एक्सटेंड कर दिया गया 15 दिन, IFF की ड्यू डेट है उसको भी 15 दिन एक्सटेंड कर दिया गया, तो स्वाभाविक है GSTR 2B जो कि एवरी मंथ 14 तारीख को जनरेट होता था वो 14 तारीख को जनरेट ना होकर किसी और डेट को आगे की डेट में जनरेट होगा। तो किस डेट को जनरेट होगा अब उस बारे में जानते हैं। तो यहां पर इस संबंध में भी सूचना दी गई है, हम उसको देखते हैं। अब यहां पर कहा गया है the GSTR 2B for April 2021 shall be generated on 29 May 2021, यानी GSTR 2B जो अप्रैल मंथ की आपकी जनरेट होगी वो 14 मई को जनरेट ना होते हुए 29 मई को जनरेट होगी, जिससे कि जो भी GSTR 1 return file करते हैं 26 मई तक अपनी GSTR 1 return file कर देंगे तो उसके जो भी इनवॉइसेस है वो इसमें आ जाएंगे GSTR 2B में। इसके अलावा जो IFF furnish करेंगे तो IFF में जो भी उन्होंने बी टू बी इनवॉइसेस आदि अपलोड किए हैं, फर्निश किए हैं, तो वो भी इनवॉइसेस आपके GSTR 2B में जनरेट होने लगेंगे। और आपके जो बायर हैं वो GSTR 2B जो 29 मई को जनरेट होगी उसमें वो उसको देख पाएंगे और उसके आधार पर ITC claim कर पाएंगे या इसका ट्रीटमेंट कर पाएंगे। तो 29 मई को जो 2B है वो 29 मई को जनरेट होगी, किस पीरियड के लिए? अप्रैल 2021 पीरियड के लिए। तो आपको यदि GSTR 2B देखना है जिसके आधार पर कि हम जो है ना ITC claim करते हैं, तो वो जो GSTR 2B है वो भी आपको 29 मई को ही दिखेगी, है ना। तो उसके आधार पर आप जो GSTR 3B return भरने से पहले आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जो आपकी ITC दिख रही है और आपको GSTR 2B generate करना होता है, तो 29 मई को आप ये देख सकते हैं GSTR 2B generate हो जाएगी और उसके बेस पर आप जो भी ITC आपको क्लेम करनी है वो आप क्लेम कर सकते हैं। और GSTR 3B की जो ड्यू डेट है वो भी एक्सटेंड कर दी गई है। नेक्स्ट वीडियो में आपको वो भी बताऊंगा। तो मैं समझता हूं कि जो मैं आपको बताना चाहता था वो आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।